Hi, good morning. ALCOHOL ETHER PHENOL का ये हम आज LECTURE 16 शुरू करने जा रहे हैं। काफी हद तक पोर्शन हमने इसमें कर लिया है। अभी जो इसका पोर्शन बचता है वो ether वाला पार्ट बचता है। तो लेक्चर शुरू करने से पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि आज हमें क्या-क्या पढ़ना है, या इस पोर्शन में हमें पूरे पोर्शन में क्या-क्या पढ़ना है। एक लेक्चर भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं। और Ethers जो अब हम शुरू करेंगे, ये हमारी स्ट्रेटेजी ये सामने रहेगी। सबसे पहले हम जनरल डिस्कशन करेंगे, स्ट्रक्चर ether का हमें करना है, उसके बाद IUPAC NAMING हम ether की करेंगे। ये शुरू में ether के बारे में डिस्कशन किया जाएगा क्लास में। इसके बाद हम आ जाएंगे प्रिपरेशन ऑफ Ethers पर। बड़ा छोटा सा पार्ट है ये, और बहुत सारे रिएक्शन हमने इसके अल्कोहल में भी पढ़ रखे हैं। प्रिपरेशन ether की की जा सकती है कई सारे मेथड से, जिनको हमें डिटेल से पढ़ना है। एक डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल से, विलियमसन्स ether सिंथेसिस जो कि हमने alkyl हैलाइड वाले चैप्टर में कर रखा है, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल ये हमने अल्कोहल की प्रॉपर्टीज में डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी हम इसे दोबारा करेंगे। यहाँ एक नई प्रिपरेशन है ether की जो अभी तक आपने नहीं पढ़ी है। अल्कोहल एंड डाइजोमिथेन को जब हम मिक्स करते हैं तो ether बनता है। ये तीन मेन प्रिपरेशंस हमें डिस्कस करनी है। प्रॉपर्टीज ऑफ ether पर अगर हम आते हैं तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं। पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज हमें करनी होगी, boiling point, melting point, solubility, polarity, dipole moment, ये सब फिजिकल प्रॉपर्टीज में आती हैं, जिसमें बॉन्ड टूटते नहीं, नए कंपाउंड बनते नहीं, वो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं। उसके बारे में क्राउन Ethers के बारे में जान, जानेंगे कुछ थोड़ा सा। Ethers कुछ स्पेशल टाइप के Ethers होते हैं जिन्हें हम क्राउन Ethers बोलते हैं। उसके बाद ether का हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ क्लीवेज होकर के क्या बनता है वो हम डिस्कस करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन में से एक रिएक्शन ये है Ethers के। फिर हम इसके बाद इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ether के करेंगे and hydrolysis of Ethers. Hydrolysis आप जानते हो वाटर की प्रेजेंस में जब हम किसी कंपाउंड को क्लीवेज कर देते हैं, ether के हाइड्रोलिसिस का मतलब वाटर को ब्रेक कर दिया एंड ether को ब्रेक कर दिया, एक अल्कोहल बना, दूसरा भी अल्कोहल बना। तो हाइड्रोलिसिस ऑफ ether करने में जो प्रोडक्ट्स हैं उनके हम मैकेनिज्म भी डिस्कस करेंगे and electrophilic substitution reaction further. अब अंडरस्टूड है, जब हमने बोला इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन तो जरूर बेंजीन रिंग आ गया होगा बीच में। बेंजीन वाले ether ये रिएक्शन देंगे, जैसे बेंजीन O C H three. जो बेंजीन वाले ether हैं उनको इन रिएक्शन को देना चाहिए। अब जब ये रिएक्शन होंगे तो बेंजीन रिंग में होंगे, बेंजीन रिंग में अगर ये रिएक्शन होंगे तो ऑर्थो पैरा पोजीशन पर होंगे। Bromination, nitration, Friedel Craft alkylation, sulphonation, ये सब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। शुरुआत जनरल डिस्कशन से, ether क्या होते हैं, स्ट्रक्चर उनके क्या है, IUPAC naming इनकी क्या है। अगर हम ether के स्ट्रक्चर्स को एक क्विक रिव्यू करते हैं तो कहाँ से आते हैं Ethers? Ethers अल्कोहल से ट्रांसफॉर्म किए जा सकते हैं। अल्कोहल के स्ट्रक्चर में अगर हम हाइड्रोजन हटा दें अल्कोहल से और उसमें एक H ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दें, सॉरी एक R ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दें, अल्कोहल है, हमने ये एक H हटा दिया, या हम इस H को हटाकर यहां R ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दें। R ग्रुप इंट्रोड्यूस करने पर जो बन जाएगा वो आर ओ आर बन जाएगा। ये जो आर ओ आर बना है इसको बोला जाएगा कि ये ether है। अब इस ether में ये oxygen दो alkyl ग्रुप के बीच में सैंडविच्ड है। दो alkyl ग्रुप के बीच में सैंडविच्ड होने का मतलब ये है कि ये दब गया है दो alkyl ग्रुप के बीच में। जैसे एक मान लो सी एच थ्री है, एक और सी एच थ्री है, इसके बीच में ये ट्रैप कर गया, दब गया, सैंडविच हो गया। जैसे सुबह को सैंडविच खाते हो नाश्ते में, दो ब्रेड्स के बीच में कोई चीज हम बीच में स्लाइस रख लेते हैं, किसी चीज स्लाइस या कोई और रख लेते हैं, तो ये दो alkyl ग्रुप के बीच में, अब ये alkyl ग्रुप सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। ये दोनों alkyl ग्रुप मिथाइल मिथाइल भी हो सकते हैं, या ये दोनों alkyl ग्रुप डिफरेंट भी हो सकते हैं। इस तरह से हम इन्हें कंसीडर कर सकते हैं। तो ether में दो तरीके हैं सोचने के। आप एक alkane ले लो, alkane का H हटाकर ओ आर ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दो, ये भी तो ether बनेगा ना, आर oxygen R। और दूसरा काम आप क्या कर सकते हो, आर ओ एच ले लो, यहां से H हटाओ, H हटाने पर बाहर से R ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दो, तो भी ether ही बनेगा। Ether ये दो टाइप के बन सकते हैं, दोनों R ग्रुप अगर सेम है तो symmetrical ether हम इन्हें नाम देंगे, और अगर ये दोनों R ग्रुप डिफरेंट आ जाते हैं, आर ओ आर डैश आ जाता है, तब हम इसको नाम देंगे कि ये unsymmetrical या मिक्स्ड ether है।
एक बात मैंने आपको बड़ी सिंपल सी बताई, इसमें बहुत ज्यादा कोई मुश्किल बात नहीं है, तो टाइम इसमें ज्यादा नहीं लगाएंगे हम। alkane से एच हटाया, आर ओ ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दिया, ये डिफरेंट है आर, ये वाला आर इस आर से डिफरेंट है, तो ये unsymmetrical बना ether. इसको बोलोगे इस वाले ether को unsymmetrical. अगर ये भी आर होता, ये भी आर सेम, तो symmetrical ether बोलते। इसी तरह से अल्कोहल लिया हमने, अल्कोहल से हमने एच हटा दिया, ये एसिडिक हाइड्रोजन जो अल्कोहल का है, और हमने R ग्रुप बाहर से इंट्रोड्यूस कर दिया डिफरेंट, तब इसमें फॉर्मेशन हो जाएगी ether की एक। ऐसे ही अगर हम वाटर लें, वाटर में तो दो एच होते हैं, ये हाइड्रोजन हटा दिया, ये हाइड्रोजन हटा दिया, दोनों हाइड्रोजन हटाकर दो R ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दिए सेम या डिफरेंट, तो भी ether बन जाएगा। So we can also say that ethers are derivative of water. तो alkane के डेरिवेटिव बोले जा सकते हैं कि हमने alkane से बनाया इन्हें। अल्कोहल के डेरिवेटिव बोले जा सकते हैं, alkyl derivative of alcohol, alcohol से एच हटाया, R ग्रुप इंट्रोड्यूस किया। वाटर के डेरिवेटिव बोले जा सकते हैं, वाटर में ये वाला एच हटाकर, ये वाला एच हटाकर हमने इसमें प्रोड्यूस कर दिया एक ether. ये वाला symmetrical बना क्योंकि इसमें दोनों R ग्रुप सेम आ गए। तो एक ये बेसिक हमने डिस्कस किया ether के बारे में, ये आते कहां से हैं। प्रिपरेशन तो अभी हम इसकी करेंगे ही। स्ट्रक्चर पर आते हैं ethers के। अभी तक जो बात पता चली, आर ओ आर को आप ether बोलते हो, that means जो बॉन्ड है इसमें कार्बन oxygen कार्बन, जब हम स्ट्रक्चर की तरफ चलेंगे तो कार्बन oxygen कार्बन की हम इसमें बात करेंगे। अगर जनरल फॉर्मूला भी बात करें हम, जनरल फार्मूला ether का क्या होगा, ये तो फंक्शनल ग्रुप तो हो गया आर oxygen आर, ये लिंकेज, पोलैरिटी, कार्बन oxygen की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में difference, oxygen is more electronegative than carbon, so this carbon must be positive, partial positive, partial negative. ये भी बात ध्यान देने की है कि कार्बन पॉजिटिवली चार्ज होता है। आगे प्रॉपर्टीज में चलते हुए हम इसे डिस्कस करेंगे, काम आएगी बात। जनरल फॉर्मूला क्या होगा, दो alkyl ग्रुप और एक oxygen का, चेक कर लो general formula C N H two N plus two O, जैसे मैंने ये लिखा C H three oxygen C H three, तो दो कार्बन हो गए, हाइड्रोजन छह हो गए, एक oxygen हो गया, तो सी एन, एन की वैल्यू टू रखी, two N plus two six हो गया।
O. आप कोई भी alkyl group C two H five रख लो इधर, oxygen C two H five रख लो, सी फोर हो गए, एच कितने हो गए, टेन हो गए, टोटल एच, एक oxygen हो गया, सी एन फोर, एन की value four, four multiplied by two plus two, ten हो गया हमारा, ये टेन हाइड्रोजन है, C four C N H two N plus two O. General formula इसका वही है जो अल्कोहल का है। अल्कोहल के भी जनरल फॉर्मूले यही हैं भाई, ध्यान दो जरा, C H three, C H two, C H two O H, तीन कार्बन का अल्कोहल, तीन कार्बन का ether मैं लिखता हूं C H three, C H two, oxygen C H three. ये ether तीन कार्बन का, तीन कार्बन का अल्कोहल, दोनों के जनरल फार्मूला सेम आ गए, C three H eight O, तीन carbon, one two three, hydrogen कितने, तीन और तीन छह, आठ, दो आठ, आठ हाइड्रोजन हो गए। सेम यहाँ functional group is alcohol, functional group is ether, molecular formula same but showing different functional group. So these are functional isomers. Important काम की बात हो गई। Ether can show functional isomerism with alcohol. Important बात क्या हुई, ether alcohol के साथ फंक्शनल आइसोमेरिज्म शो कर सकता है। Number of carbon hydrogen same होंगे अगर तो। जब ether मैं लिखूंगा तो उतने ही कार्बन का मैं अल्कोहल भी लिख सकता हूं। फंक्शनल मैं क्यों बोल रहा हूं आइसोमेरिज्म, क्योंकि फंक्शनल ग्रुप अलग है। आइसोमेरिज्म कोई और सा भी ether शो कर सकता है, अल्कोहल भी कोई और सा आइसोमेरिज्म शो कर सकता है, लेकिन ether एंड अल्कोहल आपस में फंक्शनल आइसोमेरिज्म शो करेंगे। तो ये बात काम की है, इस पर बेस्ड ये बिल्कुल रूट है, बेसिक कंसेप्ट हो गया ये। इस पर बड़े क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, बोर्ड में भी मिलेंगे एंड कंपटीशन में तो आइसोमेरिज्म पर बहुत आते ही आते हैं। मोनोहाइड्रिक का मतलब हो गया एक OH जिसमें है, एक OH जिसमें है उसके साथ ये वाला जनरल फार्मूला रिजेंबल कर सकता है। मोनोहाइड्रोक्सी या मोनोहाइड्रिक अल्कोहल सिंपल ether के साथ आइसोमेरिज्म शो कर सकते हैं। तो डाइथाइल ether एंड इथेनॉल एक दूसरे के आइसोमर्स हो जाएंगे।
क्लासिफिकेशन पर आ जाते हैं। ether का जब क्लासिफिकेशन करेंगे, जैसे अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि दो टाइप से हम ether को बोल सकते हैं, सिंपल ether यानी symmetrical ether, दोनों तरफ alkyl ग्रुप अगर सेम है, आर ओ आर, तब हम इनको बोलेंगे कि ये सिंपल ether हैं, symmetrical ether हैं। symmetrical मतलब दोनों तरफ सेम ग्रुप, unsymmetrical या मिक्स्ड, दोनों तरफ alkyl ग्रुप अलग अलग। R O R simple ether है, R O R dash unsymmetrical या मिक्स्ड ether है। एक तरफ सी एच थ्री है, दूसरी तरफ भी सी एच थ्री है, सिमेट्री है मॉलिक्यूल में, एक जैसा सा है दोनों तरफ से, तो इसे नाम दे दिया symmetrical ether. बिल्कुल एग्जैक्टली बीच में होगा ether, दोनों ग्रुप ये सेम होंगे। इथाइल है तो इधर भी इथाइल, इधर प्रोपाइल है तो इधर भी प्रोपाइल, इधर आइसोप्रोपाइल है तो इधर भी आइसोप्रोपाइल। सिर्फ मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होने से काम नहीं चलेगा। जैसे मैं कहता हूं C H three C H C H three oxygen C H two C H two C H three, तो ये unsymmetrical ether है, इधर काउंट करेंगे हम इसको। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है इसका, सी थ्री, तीन कार्बन हो गए, हाइड्रोजन काउंट कर लो इसमें, सेवन हो गए यहाँ पर टोटल, यहाँ भी सी थ्री एच सेवन हो गए। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होने से काम नहीं चलता, स्ट्रक्चर उसका सेम होना चाहिए जो ग्रुप लगे हुए हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट निकलेगा यहां से, मेटामेरिज्म का निकलेगा। तो हम सिर्फ मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं चेक करेंगे, पूरा स्ट्रक्चर दोनों तरफ अगर बिल्कुल सेम है, oxygen के इधर ग्रुप लगा है, इधर ग्रुप लगा है, एग्जैक्टली सेम है, तब हम उसे symmetrical बोलेंगे। ये वाला जो स्ट्रक्चर लिखा है इसके बावजूद भी के मॉलिक्यूलर फार्मूला दोनों का बिल्कुल सेम है, फिर भी ये symmetrical ether नहीं है, unsymmetrical ether हम इसे बोल जाएंगे। तो सिंपल ether हो गए। दूसरे टाइप के नाम तो हम इसका कर ही सकते हैं, मिथॉक्सी मीथेन, अभी नेमिंग पर भी आएंगे। तो डाइमिथाइल ether, मिक्स्ड ether या unsymmetrical ethers, R O R dash, R dash अलग चीज है, आर अलग चीज है। जैसे एग्जाम्पल के लिए C H three O C two H five, हम इसे बोलेंगे ये मिथॉक्सी और ये इथेन, मिथॉक्सी इथेन बोला जाना चाहिए unsymmetrical या मिक्स्ड ether को। आसान बात है, कोई मुश्किल बात नहीं है ये। इसके बाद हम अगर स्ट्रक्चर पर आए, बॉन्डिंग पर आए, पोलैरिटी पर आए, तो हमें हाइब्रिडाइजेशन सोचना पड़ेगा। आर oxygen आर, अभी थोड़ी देर पहले हमने किया, ये अल्कोहल एंड वाटर का डेरिवेटिव है। वाटर की बात करते हैं पहले, वाटर में oxygen की बात की जाए, oxygen का बेसिक स्ट्रक्चर देखो, दो लोन पेयर्स होते हैं oxygen पर, दो सिग्मा बॉन्ड होते हैं oxygen पर। अगर मैं इसके ऑर्बिटल्स के स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर लूं oxygen के, क्योंकि यहां भी oxygen है, यहां भी oxygen है, दोनों सेम है, तो बॉन्ड पेयर हैं दो, हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन के साथ, लोन पेयर्स हैं दो, ये लोन पेयर जो बॉन्ड नहीं बना रहे हैं, ये हाइड्रोजन से हाइड्रोजन से बॉन्ड बना रहे हैं, तो ये सिग्मा बॉन्ड है, ये सिग्मा बॉन्ड है। मुझे हाइब्रिडाइजेशन क्या करना होता है, sigma bond and lone pair को लेकर के करना होता है। तो हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, sp3 है तो टेट्राहेड्रल हुआ करता है। बना लो टेट्राहेड्रल। टेट्राहेड्रल में दो पोजीशन पर तो बॉन्ड पेयर्स हैं, वाटर का बना रहा हूं स्ट्रक्चर अभी, दो पोजीशन पर लोन पेयर है, ये लोन पेयर वाली पोजीशन है, वन टू लिख दी मैंने, ये दो पोजीशन बॉन्ड पेयर की है सिग्मा बॉन्ड्स की, वो मैंने लिख दी। तो अब जब मॉलिक्यूल को कोई देखेगा दूर से, ये जो डिस्टेंस है ये वाला, ये डिस्टेंस तो बॉन्ड डिस्टेंस के कंपैरिजन में नेग्लिजिबल है, बहुत कम है, तो ऐसा नजर आएगा ये मॉलिक्यूल oxygen. एक तरफ लिखोगे आप इसमें H और दूसरी तरफ आप लिखोगे H, H हो गया, H हो गया। डायरेक्शन तो इसका लोन पेयर का यही रहेगा, लेकिन आएगा ऐसा नजर, आएगा ऐसा नजर। तो इसे हम बोलेंगे वी शेप्ड या बेंट। वाटर बेंट ज्योमेट्री का होता है। वाटर में ही हमें क्या करना है, वाटर से ही तो ether बनाया था अभी थोड़ी देर पहले, जहां पर H लगे हुए थे, उन्हीं डायरेक्शन को मेंटेन रखते हुए डायरेक्शन को चेंज नहीं किया, हमने उन H की जगह R ग्रुप लिख दिए। तो बॉन्ड एंगल लगभग उतना ही रहेगा, लगभग बोल रहा हूं मैं, एग्जैक्टली नहीं, लीनियर नहीं हो जाएगा ये कि ether को आप लीनियर लिखना शुरू कर दोगे। तो जैसे वाटर बेंट होते हैं ऐसे ether बेंट होते हैं, ऐसे अल्कोहल में आर ओ एच बेंट होते हैं। इसका कारण हाइब्रिडाइजेशन है, oxygen का हाइब्रिडाइजेशन क्योंकि sp3 है इसलिए ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है। अगर हाइब्रिडाइजेशन हम sp3 लिखते हैं तो ये बेंट होगा। हाँ, एक चीज और हम कंसीडर कर सकते हैं कि अगर bond pair bond pair repulsion and lone pair bond pair repulsion की बात की जाए, वाटर की ही बात करें पहले, क्योंकि वाटर को ही हम ether बना रहे हैं। H की जगह अगर मैं यहां R लिख दूंगा, R लिख दूंगा तो ether बन जाएगा। अब जो Bond pair and lone pair repulsion होता है वो ज्यादा होता है bond pair bond pair repulsion के कंपैरिजन में। ये बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर एक दूसरे को रिपेल करते हैं और साथ में कई सारे रिपल्शन का रिजल्ट होता है ना। ये एक रिपल्शन हो रहा है लोन पेयर लोन पेयर में, एक रिपल्शन हो रहा है लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, एक रिपल्शन हो रहा है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में। सबसे कम होता है bond pair bond pair repulsion, उससे ज्यादा होता है लोन पेयर बॉन्ड पेयर, उससे ज्यादा होता है लोन पेयर लोन पेयर। तो ये एग्जैक्ट टेट्राहेड्रल एंगल से काफी कम एंगल होता है। ये एंगल 109.5 डिग्री जो टेट्राहेड्रल एंगल है वो नहीं होता, उससे रिड्यूस हो जाता है क्योंकि दो तरफ lone pair bond pair repulsion exceed कर रहे हैं bond pair bond pair repulsion को, इसलिए ये कम होके लगभग 105 के आसपास आ जाता है। ऐसी ही कुछ कहानी ether में भी आएगी। ether में भी मोर और लेस इसी तरह से हमें करना पड़ेगा। तो देखो स्ट्रक्चर को समझने के लिए जैसे हमने वाटर के सारे रिपल्शंस को कंसीडर किया है, थोड़ा अंतर आएगा ether में, वाटर में एंड ether में थोड़ा सा फर्क आएगा। हम लिख लेते हैं structure CH3 OCH3। Hydrogen के रेस्पेक्ट में ये CH3 बहुत बड़ा ग्रुप है, हम अगर बोलें सैकड़ों गुना तो ज्यादा नहीं होगा, एक्सीड नहीं करेगा, ठीक बोलेंगे। हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में ये CH3 तो बहुत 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 बड़ा ग्रुप है, हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में मैं बोल रहा हूं। अगर यहां ये रिपल्शन मैं कंसीडर कर रहा हूं, bond pair to bond pair, lone pair to bond pair, तो यहां ये बात बिल्कुल करेक्ट है कि lone pair bond pair repulsion ज्यादा हैं, ये लेस हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो एक्चुअल एंगल था 109.5 इसका, वो कम होकर 105 के आसपास रह जाता है, लगभग 105 डिग्री रह जाता है। लेकिन इस ether के केस में क्या होगा, ये lone pair bond pair repulsion definitely ज्यादा है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये lone pair bond pair repulsion काफी ज्यादा है, अपना ये वर्क कर रहा है। लेकिन यहां जो bond pair bond pair repulsion के साथ साथ बड़े ग्रुप होने की वजह से ये बड़े ग्रुप एक दूसरे को दूर भगाने की कोशिश करते हैं, जिसे हम बोलते हैं स्टेरिक रिपल्शन।
खोलने की कोशिश करेंगे इसको, बॉन्ड को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो कई सारी फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में लग रही हैं। लोन पेयर लोन पेयर को रिपेल कर, रिपेल कर रहा है, लोन पेयर बॉन्ड पेयर को कर रहा है, ये ग्रुप ग्रुप को कर रहा है। जब ग्रुप ग्रुप को रिपेल करेगा तो ये बॉन्ड को बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो जो वाटर में छोटा एंगल था 105, उससे ये एंगल स्टेरिक रिपल्शन बढ़ जाने की वजह से ये बॉन्ड एंगल इंक्रीज हो जाएगा। ये लगभग लगभग 111.7 डिग्री के आसपास आ जाता है। तो ये बात यहाँ डिस्कस करने की है कि ether में बॉन्ड एंगल इसके बावजूद भी कि लोन पेयर बॉन्ड पेयर यहाँ पर एक्सीड करते हैं, lone pair bond pair repulsion ज्यादा होते हैं, उसके बावजूद भी ether में बॉन्ड एंगल बढ़ जाते हैं, क्योंकि ether में alkyl ग्रुप के साइज बड़े हैं। दो alkyl ग्रुप एक दूसरे को रिपेल करते हैं, रिपेल कर देने की वजह से स्टेरिक रिपल्शन होगा, वो ग्रुप दूर भगाएँगे, बॉन्ड एंगल बढ़ता चला जाएगा। यहीं पर बात नहीं रुकेगी, बात आगे भी बढ़ेगी। ये ग्रुप अगर मैं मिथाइल ले रहा हूं तो ये तो छोटा ग्रुप है, दूसरे alkyl हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में बहुत बड़ा है, लेकिन इथाइल ग्रुप के रेस्पेक्ट में तो छोटा है। और अगर ये ग्रुप मैं कोई पाँच कार्बन का ले लेता हूं, ऐसा लिख लेता हूं group C C H three C H three C H three oxygen C C H three C H three. अब इसको तो मैंने उम्मीद से कहीं ज्यादा बढ़ा दिया, ये तो बहुत ज्यादा, बहुत बड़े बलून्स हो गए ये तो। अब इनके रिपल्शन तो बहुत ही बढ़ गए, that means ये एंगल काफी बढ़ जाता है, 120 के आसपास तक आ जाता है ये एंगल। ये अगर मैं टर्शियरी ब्यूटाइल ग्रुप ले लेता हूँ alkyl की जगह, तो इसमें एंगल में स्ट्रेन बढ़ जाता है। एक और शब्द मैंने नया बोल दिया यहाँ, स्ट्रेन बढ़ जाएगा, एंगल स्ट्रेन बढ़ता चला जा रहा है, बॉन्ड की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती चली जा रही है, बॉन्ड टूटना आसान होता चला जा रहा है, रिएक्टिविटी ether की बढ़ती चली जा रही है। ये सारी बातें रिलेटेड होंगी। ये ether स्ट्रेन्ड है, इसमें स्ट्रेन ज्यादा है, ये रिपल्शन कर रहा है, इस बॉन्ड को मुझे एनर्जी देकर रोकना पड़ रहा है। That means इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा हो गई है, बॉन्ड की अपनी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा हो गई तो टूटना आसान है। तो जैसे जैसे ether में alkyl ग्रुप की जो कार्बन है वो बढ़ते चले जाएँगे, ऐसे ऐसे उसका साइज बढ़ता चला जाएगा। ये alkyl ग्रुप है ether का, इसके कार्बन बढ़ गए अगर, तो कार्बन बढ़ते चले जाने से साइज बढ़ता चला जाएगा, इसमें बॉन्ड एंगल बढ़ते चले जाएँगे, स्ट्रेन बढ़ता चला जाएगा, रिएक्टिविटी बढ़ती चली जाएगी।
इसका मतलब ये हो गया कि हम ether की रिएक्टिविटी को कई बार ether के बल्कि ग्रुप्स के बेस पर भी कंपेयर कर सकते हैं। एक ether ऐसा है जिसमें कम बल्कि ग्रुप लगा हुआ है, छोटा ग्रुप लगा हुआ है, जैसे CH3 O CH3, इसकी रिएक्टिविटी कम होगी। एक ग्रुप ऐसा लगा हुआ है कि बहुत बड़ा ग्रुप लगा हुआ है, oxygen एंड बहुत बड़ा ग्रुप, इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा होगी क्योंकि इसमें स्ट्रेन ज्यादा होगा, इस बॉन्ड पर स्ट्रेन इसके रिपल्शन की वजह से, स्टेरिक रिपल्शन की वजह से ज्यादा पड़ रहा है, तो रिएक्टिविटी इसकी ज्यादा हो जाएगी। ये हम कंपेयर करते हैं। इसके बाद ये एक छोटा सा आइडिया मैंने दिया रिएक्टिविटी का, क्वेश्चंस करेंगे तो फिर ये कंसेप्ट हम यूज करेंगे। इसके बाद हम आते हैं मेटामेरिज्म पर। मेटामेरिज्म आइसोमेरिज्म का एक पार्ट है और ether मेटामेरिज्म शो कर सकते हैं। और भी फंक्शनल ग्रुप हैं जो मेटामेरिज्म शो करते हैं, लेकिन ether फ्रीक्वेंटली मेटा डेफिनेशन देखते हैं कि मेटामेरिज्म है क्या। डेफिनेटली आइसोमेरिज्म का अगर एक पार्ट है तो मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए। दो अगर हमारे पास ऐसे Ethers हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, लेकिन दोनों में oxygen पर जो alkyl ग्रुप लगे हुए हैं वो अलग-अलग लगे हुए हैं, उनका नेचर अलग है, तब हम इनको मेटामर्स बोलेंगे। एग्जाम्पल मैं लूंगा तो आपको बात समझ आ जाएगी। C four H ten O एक ether है, मुझे ether ही लिखना है, बन तो सकता है इससे अल्कोहल भी, अगर मैं अल्कोहल लिख दूंगा तो वो मेटामेरिज्म नहीं होगा, वो फंक्शनल आइसोमेरिज्म होगा। Alcohol एंड ether आपस में फंक्शनल आइसोमेरिज्म करते हैं शो, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला लेकिन दो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स और दोनों ether सेम फंक्शनल ग्रुप, तो वो मेटामर्स हो सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए सी फोर एच टेन ओ मैं दे रहा हूं, C H three, oxygen C H two, C H two, C H three. Second example, इसी का पहला एक मैंने लिखा, सेकंड एक मैंने लिखा, C H three, C H two, oxygen C H two, C H three. ये इथाइल ग्रुप है, ये इथाइल ग्रुप है, C two H five, C two H five. ये सी एच थ्री ग्रुप है, मिथाइल प्रोपाइल ग्रुप है।
इन दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। फर्स्ट का चार कार्बन है, दस हाइड्रोजन है, oxygen एक है। चार कार्बन है, वन टू थ्री फोर, दस हाइड्रोजन है, एक oxygen है। सेकंड एंड फर्स्ट के मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, लेकिन स्ट्रक्चर में डिफरेंस है। क्यों है स्ट्रक्चर में डिफरेंस? क्योंकि दोनों तरफ alkyl ग्रुप अलग अलग लगे, इधर मिथाइल है, इधर प्रोपाइल है। इसमें इधर इथाइल है, मिथाइल चेंज होके इथाइल हो गया, प्रोपाइल चेंज होके इथाइल हो गया। ऐसे कोई भी दो स्ट्रक्चर्स जिनमें oxygen के दोनों तरफ, ether में oxygen के दोनों तरफ अलग अलग alkyl ग्रुप लगे हों, लेकिन उनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, तो ऐसे स्ट्रक्चर्स को हम बोलते हैं कि ये मेटामर्स हैं, और इस फिनोमिनन को बोला जाता है कि ये मेटामेरिज्म है। हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं मेटामेरिज्म को? Ethers having same molecular formula but different alkyl groups attached on either side of oxygen. इस oxygen के दोनों तरफ, पहले वाले में एक तरफ मिथाइल है, एक तरफ प्रोपाइल है, पी आर लिख दिया मैंने। यहां एक तरफ इथाइल है, ईटी लिख दिया, एक तरफ इथाइल है। यहां ग्रुप अलग है, यहां ग्रुप अलग है, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, ये मेटामर्स होंगे। किसी और फंक्शनल ग्रुप में भी मेटामेरिज्म हो सकता है, कीटोन में हो सकता है, एमीन्स में हो सकता है, एस्टर्स में हो सकता है, लेकिन ether की ये कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है। अब ऐसा नहीं है कि आइसोमेरिज्म मेटामेरिज्म बस इसी तरह से हमें alkyl ग्रुप का मॉलिक्यूलर फार्मूला ही चेंज करना है। मॉलिक्यूलर फार्मूला चेंज करने की जगह ऐसा भी हो सकता था जैसे सी फोर है, एच टेन ओ, एक मैंने लिखा C H three, oxygen C H two, C H two, C H three, first structure, second. अब मैं इसे मिथाइल ही रहने देता हूं, इसको चेंज करता हूं, लेकिन कार्बन तो तीन ही रखने पड़ेंगे, लेकिन ब्रांचिंग कर दी मैंने C H, C H three, C H three. ये प्रोपाइल ग्रुप है, आइसोप्रोपाइल ग्रुप है। इनफैक्ट मैंने क्या किया, तीन कार्बन ब्रांच वाला लिख दिया, कार्बन नंबर टू से oxygen कनेक्ट किया, और यहां ब्रांचिंग नहीं, स्ट्रेट चेन, इसे बोला जाता है एन प्रोपाइल, इसे बोला जाता है आइसोप्रोपाइल। मिथाइल एक रहा। ये भी मेटामर्स हैं, इनको भी मेटामर बोला जाए। ये तो है ही मेटामर जो भी मैंने लिखे थे। अगर मैं एक लिख देता हूं C two H five, oxygen C two H five, ये तो मेटामर होंगे ही होंगे। ये वन हो गया, ये टू है, ये थर्ड है।
यहाँ तो alkyl ग्रुप ही चेंज हो गए हैं, यहाँ alkyl ग्रुप चेंज नहीं हुए हैं, मिथाइल से मिथाइल रहा, तीन कार्बन से तीन कार्बन रहे, लेकिन यहाँ ब्रांचिंग चेंज हो गई है, यहाँ प्रोपाइल से आइसोप्रोपाइल ग्रुप आ गया है। तब हम ऐसे फंक्शनल ग्रुप सेम रहेगा, ether रहेगा, ether का ether ही, तो ये मेटामर्स ही कहलाएँगे दोनों केस में। मेटामेरिज्म के बारे में एक बात और है, अगर आप इसे ध्यान से देखते हो, ये फर्स्ट लिख रहा हूँ मैं दोबारा नीचे, एक चीज और इसमें मॉनिटर करनी है, एनालाइज करनी है। इस oxygen को मैंने शिफ्ट कर दिया आगे, यहाँ एक कार्बन इधर ले लिया, oxygen इधर कर दिया, oxygen खिसका दिया आगे, पोजीशन चेंज कर दी, सो कॉल्ड आपने पढ़ रखा है अगर, पोजिशनल आइसोमर बना दिया, carbon carbon, oxygen carbon and carbon. मैं बिल्कुल बोल सकता हूँ कि यहाँ oxygen की पोजीशन अलग है, यहाँ oxygen की पोजीशन अलग है, ये पोजिशनल आइसोमर है, बिल्कुल है, लेकिन पोजिशनल आइसोमर्स में और इसमें एक खास डिफरेंस है। जब पोजिशनल आइसोमर्स में हम किसी की पोजीशन चेंज करते हैं तो alkyl ग्रुप का नेचर चेंज नहीं होता। Cl one पर है, अगर मैं इसे उठा के टू पे कर देता हूँ तो चार कार्बन की चेन पहले भी थी, चार कार्बन की चेन अब भी है। One chlorobutane, two chlorobutane, butane का ब्यूटेन ही रहा, पेरेंट कार्बन चेन में कोई अंतर नहीं आया। तो पोजिशनल आइसोमर्स में पेरेंट कार्बन चेन में अंतर नहीं आता पोजीशन चेंज कर देने से। लेकिन यहाँ पर जब मैंने oxygen की पोजीशन को चेंज किया है, तब चेंज करने से ये पहले था मिथॉक्सी प्रोपेन, अब जब मैंने oxygen की पोजीशन चेंज की, अब ये carbon chain, parent carbon chain ही चेंज हो गई, अब ये हो गया ethoxy ethane. That means positional isomers हैं मेटामेरिज्म, लेकिन स्पेशल टाइप के हैं कि पोजीशन चेंज कर देने से साइड ग्रुप या alkyl ग्रुप का नेचर चेंज हो जाता है। वो स्पेशल टाइप के पोजिशनल आइसोमर्स जिसमें फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन चेंज कर देने से साइड ग्रुप का नेचर चेंज हो जाता है, पेरेंट कार्बन चेन का नेचर चेंज हो जाता है, उसको बोलते हैं हम कि ये मेटामेरिज्म है। एक टाइप का मेटामेरिज्म जो रिलेट किया जाता है पोजिशनल आइसोमेरिज्म से। दूसरे टाइप का मेटामेरिज्म, अगर मैं इन दोनों को कंसीडर करता हूँ, इसमें तो वो वाली बात नहीं है जो हमने ऊपर की, इसमें तो मैंने कार्बन यहाँ तीन लिए, यहाँ दो लिए, यहाँ एक लिया, यहाँ दो लिए, लेकिन इस केस में तीन कार्बन इधर हैं, तीन कार्बन ही इधर हैं, यहाँ एक कार्बन है, यहाँ एक कार्बन है। यहाँ पर हम इनफैक्ट ब्रांचिंग कर रहे हैं। जैसे मैंने एक कार्बन लिया, उसके साथ तीन कार्बन की चेन ये लगा दी। अब मैंने तीन कार्बन की चेन वन से ना जोड़कर कार्बन नंबर टू से जोड़ दी, that means इसकी ब्रांचिंग कर दी, कार्बन oxygen carbon carbon लिख के इस कार्बन को तोड़कर यहाँ कनेक्ट कर दिया, रहे टोटल तीन कार्बन ही। तो मैं इसे बोल सकता हूं कि ये ब्रांचिंग कर दी है। दूसरा टाइप का मेटामेरिज्म अपीयर हो सकता है जब हम ब्रांचिंग कर देते हैं, यानी चेन आइसोमर्स बना देते हैं। जो चेन कार्बन की है ether में alkyl ग्रुप है, अगर मैं उस पर चेंज ले आता हूं, कार्बन चेन ही चेंज कर देता हूं, तो इससे भी मेटामेरिज्म अपीयर हो जाता है। तो ether में मेटामेरिज्म, बेसिक बात, तीन बातें मैं बताऊंगा, इसको ध्यान रखो तो मेटामेरिज्म में कंफ्यूजन नहीं होगा, अदरवाइज इसमें कंफ्यूजन बड़ा आता है। मेटामेरिज्म किस लिए आता है? जब alkyl ग्रुप का नेचर oxygen के दोनों तरफ चेंज हो जाता है, नंबर वन। दो कारण से alkyl ग्रुप का नेचर चेंज हो सकता है। एक तो गिनती चेंज हो जाए, तब हम उसे बोलेंगे कि ये पोजिशनल आइसोमर्स जैसा है, लेकिन पोजिशनल आइसोमर हम नाम इसलिए नहीं देते क्योंकि alkyl ग्रुप का नेचर ही चेंज हो गया। इधर तीन कार्बन थे, एक कार्बन था, दो कार्बन थे, दो कार्बन थे। एक केस तो ये रहा। दूसरा एक और केस है जिसमें कार्बन की गिनती भी सेम रहे, एक कार्बन एक कार्बन, इधर तीन कार्बन, इधर तीन कार्बन, oxygen के दोनों तरफ कार्बन की गिनती भी सेम रही, लेकिन किसी एक alkyl ग्रुप में चेन डिफरेंट हो गई। कार्बन चेन यहां आइसोप्रोपाइल की है, यहां नॉर्मल प्रोपाइल की है, ऐसे भी मेटामेरिज्म अपीयर हो सकते हैं। ये है तरीका मेटामेरिज्म को समझने का। तो सिंपल प्रॉब्लम मेटामेरिज्म की आ सकती हैं। इतना जितना डिस्कशन मैंने किया, इसे सोच के समझ के फिर उसके बाद मेटामेरिज्म की प्रॉब्लम लगाओगे तो आपको फिर आपको बात समझ अच्छी तरह से आ जानी चाहिए। जो बातें मैंने बताई हैं वही है। डेफिनेशन मैंने आपको समझा दी, ये डेफिनेशन है। और मेटामर्स किस वजह से हो सकते हैं, या तो चेन आइसोमेरिज्म की वजह से हो सकते हैं या पोजिशनल की वजह से हो सकते हैं। दोनों के एग्जाम्पल मैंने चार कार्बन लेकर के आपको डिस्कस किए और ये एग्जाम्पल मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले बता चुका हूं। नोमेनक्लेचर पर आते हैं इसके बाद। नेमिंग ether की आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। हम इसकी नेमिंग एज ए सफिक्स नहीं करते। पहला पॉइंट, कुछ एक कंपाउंड ऐसे हैं जिनकी नेमिंग हम एज ए प्रीफिक्स करते हैं, जैसे हेलाइड्स हैं, हेलोजन कंटेनिंग कंपाउंड है, हेलो alkane है। अगर मुझे इसका नाम लिखना पड़ जाए तो मैं लिखूंगा वन क्लोरोब्यूटेन, ये ब्यूटेन है, चार कार्बन की चेन हो गई, वन पोजीशन पर क्लोरो, वन क्लोरो ब्यूटेन। अब इसमें अगर मैं आपको बताता हूं तो मैंने दो या तीन बड़े सिंपल वर्ड्स यूज किए हैं। ये तीन वर्ड मैंने यूज किए। वन क्लोरो फंक्शनल ग्रुप है, यहां Cl, इसे लिखा गया है एज ए प्रीफिक्स। यूजुअली हम नेमिंग लिखते हुए इसको शुरू में नहीं लिख रहे होते बाकी फंक्शनल ग्रुप में, जैसे अल्कोहल की नेमिंग करते हैं तो हम लिखते हैं एल्केनॉल, ऑल बाद में लिखा है, प्रोपेनोन, ओन बाद में लिखा है, ब्यूटेनोइक एसिड, ओइक एसिड बाद में लिखा है, सफिक्स की तरह से लिखते हैं। सफिक्स मतलब जो बाद में लिखा जाता है। ये दो कंपाउंड्स ऐसे हैं, एक ether, एक क्लोरीन वाला, हेलो क्लोरो ब्रोमो आयोडो वाला, जिसमें हम इनके फंक्शनल ग्रुप के नाम पहले लिखते हैं, प्रीफिक्स लिखते हैं, और इनको alkane का डेरिवेटिव कहा जाता है। इसका नाम हमने लिख दिया और बाकी जो बचा वन टू थ्री फोर ब्यूट, मतलब ब्यूट मतलब चार कार्बन, इसको बोला जाएगा ब्यूट को कि ये एक वर्ड रूट है। वर्ड रूट वो होता है जो कार्बन की संख्या को पेरेंट कार्बन चेन में इंडिकेट करता है, वर्ड रूट। और एन इंडिकेट करता है सफिक्स को। सफिक्स दो टाइप के होते हैं, एक प्राइमरी सफिक्स होता है जो जरूर होता है, बिना प्राइमरी सफिक्स के IUPAC नेम नहीं होगा, बिना वर्ड रूट के IUPAC नेम जो बिल्कुल सबसे ज्यादा जरूरी है IUPAC naming, इन दो के अलावा तो हो ही नहीं सकती। एक वर्ड रूट जरूर होगा, एक एन, ईन, आइन जरूर होगा। ये सिस्टमैटिक IUPAC naming की मैं बात कर रहा हूं। एन प्राइमरी सफिक्स है, ईन प्राइमरी सफिक्स है, आइन प्राइमरी सफिक्स है। ये इंडिकेट करता है कि ये सेचुरेटेड है। इसके बाद कोई और फंक्शनल ग्रुप होता तो हम और बाद में लिख देते और उसे बोलते कि वो सेकेंडरी सफिक्स है, ये तो प्राइमरी सफिक्स हो गया। जैसे ब्यूटेनॉल होता तो एन प्राइमरी सफिक्स हो गया, ऑल जो होता वो सेकेंडरी सफिक्स हो जाता। एक और बाद में जो पहले लिखे जाते हैं वो प्रीफिक्स लिखे जाते हैं। तो कुल मिलाकर के मैं ये बता रहा हूं कि क्लोरो ब्रोमो आयोडो प्रीफिक्स लिखे जाते हैं और ether भी, इसी को मैं यहां टर्न करता हूं, चेंज करता हूं नाम को, C H three, C H two, C H two, C O, C H three, ether बना दिया मैंने। अब ये लिखा जाएगा प्रीफिक्स, एज ए प्रीफिक्स लिखना है।
प्रीफिक्स में लेकिन कार्बन है। कितने कार्बन है? एक। एक कार्बन को क्या कहते हैं? मेथ। लेकिन oxygen भी आ गया तो हम इसको बोलते हैं oxy. इसका जनरल नेम क्या हो जाएगा? Alkoxy. एक कार्बन है तो मिथॉक्सी, यहाँ दो कार्बन होते तो इथॉक्सी, तीन होते तो प्रोपॉक्सी, चार होते तो ब्यूटॉक्सी, पेंटॉक्सी, हेक्सॉक्सी, ये लिखते चले जाते। कौन सी पोजीशन पर है ये? वन पर। पेरेंट कार्बन चेन लंबे कार्बन वाली, ज्यादा कार्बन जहां है उसे alkane बनाएंगे, इसे बोलेंगे वन टू थ्री फोर। गिनती किधर से? जिधर से फंक्शनल ग्रुप क्लोजर है, क्लोजर है। वन पर भी हो सकता है, टू पर भी, थ्री पर भी, लेकिन क्लोजर होना चाहिए। तो मिथॉक्सी कौन सी पोजीशन पर है? वन पर, वन मिथॉक्सी। टोटल कार्बन कितने हैं इसमें? टोटल कार्बन है इसमें चार। ब्यूट, ब्यूट क्या है? वर्ड रूट इंडिकेट करता है। इसके बाद क्या आएगा? एन लिखना होगा मुझे। एन क्या इंडिकेट करेगा? एन बताएगा कि इसमें टोटल कोई भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, सेचुरेटेड मॉलिक्यूल है, ये ब्यूट एन है। But word root, ane primary suffix. One methoxy butane. Space नहीं लिखना है, पहला अल्फाबेट कैपिटल लिखना है, बीच में बाद में कोई कैपिटल नहीं लिखना है। ये बीच, ये डैश हाइफन ये कुछ नहीं, ये गलत है, या नहीं लिखना, स्पेस नहीं। IUPAC नेम ये करेक्ट है, IUPAC नेम ये करेक्ट है, तो स्पेस नहीं लिखा जाएगा कहीं पर। क्या करना है नेमिंग करते हुए? मिनिमम पोजीशन पर रखना है alkoxy ग्रुप को। तो ether की नेमिंग हम करते हुए नाम क्या लिखेंगे? जो सिस्टम होगा वो लिखेंगे alkoxy alkane. Alkoxy alkane का मतलब alkoxy ग्रुप जो पहले लिखा जाएगा प्रीफिक्स, alkane का मतलब क्या हो गया कि जिस पेरेंट कार्बन चेन पर ether ग्रुप लगा हुआ है। अब इसमें डबल बॉन्ड भी हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है। अगर डबल या ट्रिपल बॉन्ड हुआ, ध्यान देने की बात है, जैसे OCH3 है, तो प्रायोरिटी दी जाएगी डबल बॉन्ड को। ये प्रीफिक्स है, इस प्रीफिक्स की जगह कोई बड़ा फंक्शनल ग्रुप होता, OH होता, कार्बोक्सिलिक एसिड होता, तो गिनती हम कार्बोक्सिलिक एसिड से अल्कोहल वाली साइड से करते। लेकिन अगर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो double bond ether and chlorine या ब्रोमीन या आयोडीन प्रीफिक्स के साथ डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड को मिनिमम पोजीशन पर लाने के लिए हम काउंटिंग करेंगे। अब मैं इसका नाम लिखूंगा फोर मिथॉक्सी, फोर ये मेथ एक carbon, oxygen oxy, four methoxy but. अब एन तो नहीं रहा ना, ये प्राइमरी सफिक्स तो एन की जगह ईन हो गया। कौन सी पोजीशन पर है? वन पर, but one ene, primary suffix change हो गया, वर्ड रूट वही है, ब्यूट फोर मिथॉक्सी प्रीफिक्स मैं लिख रहा हूं। ये IUPAC NAMING होनी चाहिए इस तरह के कंपाउंड की। और देखो एक एग्जाम्पल छोटा सा, बिल्कुल सिंपल सा एग्जाम्पल यहीं पर लिख रहा हूं। कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, इधर कार्बन हो गया, इधर कार्बन, यहां पर लिखा है OCH3। काउंटिंग करना, सही करना इंपॉर्टेंट है। अगर मैं काउंटिंग इधर से कर देता हूं वन टू थ्री फोर, गलत काउंटिंग है क्योंकि कार्बन नंबर थ्री पर डबल बॉन्ड आया है, टू पर नजदीक ये OCH3 ग्रुप आ गया है। सही काउंटिंग क्या होनी चाहिए? ये वाली ग्रीन वाली, one, carbon number two, carbon number three, carbon number four, ये सही काउंटिंग रहेगी। ऐसा नहीं करना कि जिस कार्बन पर OCH3 है वहीं से शुरुआत कर दो, लंबी से लंबी चेन बनाना हमारा मकसद होता है। सबसे बड़ी चेन जहां से बन रही हो वहां से काउंटिंग आप करोगे। तो इसका नाम हम लिखेंगे थ्री मिथॉक्सी ब्यूट वन ईन। इसमें थ्री मिथॉक्सी प्रीफिक्स हो जाएगा, ब्यूट वर्ड रूट है, वन ईन इसमें प्राइमरी सफिक्स है, सफिक्स नहीं प्राइमरी सफिक्स। <coughs> सेकेंडरी सफिक्स क्या होते हैं? Ol, oic acid, oate, oyl chloride, one, al, ये सेकेंडरी सफिक्स हैं जो बाद में लिखे जाते हैं। जो प्राइमरी सफिक्स होंगे वो क्या होंगे? मिथॉक्सी, क्लोरो या मिथाइल या इथाइल या कोई और ग्रुप, हम इनको बोलते हैं प्रीफिक्स।
प्रीफिक्स क्या होंगे? जो पहले लिखे जाते हैं, वर्ड रूट से इमीडिएटली जो पहले लिखे जाते हैं वो प्रीफिक्स बोले जाते हैं। वर्ड रूट के बाद जो बोले जाते हैं वो सफिक्स बोले जाते हैं। सफिक्स दो होते हैं, primary and secondary. Primary further तीन ही होंगे, या तो एन होगा या ईन होगा या आइन होगा। सेकेंडरी सफिक्स यानी फंक्शनल ग्रुप बहुत सारे हो सकते हैं। तो ये बताते हुए अब मैं आपको ether की नेमिंग डिस्कस कर रहा हूं, शुरू कर रहा हूं। हमें एक ग्रुप कंपाउंड गिवन है C H three O C H three. तो इधर तो दोनों symmetrical सेम है, चाहे गिनती इधर से करो या इधर से करो। इधर से कर लेते हैं गिनती वन, इसको मुझे प्रीफिक्स लिखना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा मिथॉक्सी मिथेन। ये IUPAC NAMING है, alkoxy alkane यानी मिथॉक्सी मिथेन। कॉमन नेमिंग भी, कॉमन नेमिंग में हम इसे ether की तरह बोलते हैं, कोई रूल नहीं है फिक्स कॉमन नेमिंग का, लेकिन फिर भी हम इसे बोलेंगे डाईमिथाइल। दो मिथाइल है, C H three C H three, dimethyl ether will be common naming, and methoxy methane is IUPAC name of this compound. अब ये unsymmetrical ether है दूसरा, नेसेसरीली काउंटिंग अब इधर से होगी, वन एंड टू, लंबी चेन इधर छोटी बनती। मैं इसको इथॉक्सी मिथेन नहीं कह सकता, मैं इसको बोलूंगा methoxy ethane. One methoxy ethane कहना करेक्ट है, या फिर आप वन को स्किप कर सकते हो एंड मिथॉक्सी इथेन इसका नाम बोल सकते हो। कॉमन नेमिंग में मुझे इसको बोलना होगा इथाइल मिथाइल ether. एक तरफ इथाइल है, एक तरफ मिथाइल है। अल्फाबेटिकली बोलना होता है, इथाइल पहले बोलना होता है, फिर उसके बाद हम मिथाइल लिखेंगे, इथाइल मिथाइल ether और मिथॉक्सी इथेन, ये इसका IUPAC नेम हो जाएगा। ये एक और कंपाउंड दिया है हमें। अब ये symmetrical है, अब गिनती इधर से करो या इधर से करो, वन एंड टू इधर से गिनती करते हैं, ये हो जाएगा ethoxy ethane and common name हो जाएगा डाई इथाइल। ये ग्रुप इथाइल ग्रुप है, सी टू एच फाइव है, ये ये भी सी टू एच फाइव है, तो di ethyl ether common name है, IUPAC नेम हो जाएगा इसका इथॉक्सी इथेन। इसके बाद फर्दर ये लंबी चेन वाली साइड गिनती होगी। अब इसमें ये unsymmetrical यानी मिक्स्ड ether है, गिनती मैं इधर से करूंगा वन टू एंड थ्री। गिनती इधर से करने पर इसे बोलेंगे हम कि ये मिथॉक्सी प्रोपेन है, मिथॉक्सी प्रोपेन IUPAC नेम हो गया। और कॉमन नेम ये प्रोपाइल ग्रुप है, लेकिन प्रोपाइल स्ट्रेट चेन वाला तो एन प्रोपाइल, और ये मिथाइल, मैं बोलूंगा methyl N propyl ether is common name. And IUPAC naming के लिए गिनती होगी कार्बन नंबर वन किस साइड से गिनती, जिधर से क्लोजर है ये साइड ग्रुप, टू एंड थ्री, नाम हो जाएगा मिथॉक्सी प्रोपेन। ये कोई कंपाउंड है। अब लंबी से लंबी, यहाँ कंफ्यूजन लग सकता है, कोई गिनती ऐसे कर सकता है वन एंड टू, गलती हो जाएगी अगर ऐसे कर दी गिनती। लंबी से लंबी चेन वन टू थ्री, टू मिथॉक्सी, या आपकी मर्जी है इस साइड से कर लो one two three, two methoxy propane. Common naming में ये ग्रुप आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, this group is isopropyl group. Isopropyl ये methyl, isopropyl methyl ether, this is common naming. ये आइसोप्रोपाइल ग्रुप, ये मिथाइल ग्रुप, ether है ही बीच में। IUPAC NAMING के लिए लंबी से लंबी चेन बना डालो, वन टू थ्री, टू पर मिथॉक्सी ग्रुप लगा है, two methoxy propane is IUPAC name. ये नाम लिखने का तरीका होगा। तो आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। रूल्स से अगर चलते हो तो बिल्कुल आसान है। रूल्स अगर नहीं फॉलो करते फिर बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि बस बीच बीच में से कर लें उठा के, तो दो चार चीजें, तो रूल्स पता नहीं होते फिर वो भूल जाते हैं, फिर टैग लगाना पड़ता है हमें कि चीजें याद नहीं रहती। रूल्स पता होंगे तो फिर आसानी से कर पाओगे। फर्दर देखो, एक कंपाउंड हम ये लिखते हैं। अब इसमें ब्रांचिंग है, हम इसको पूरे को एक ही कार्बन की चेन में नहीं ले सकते। मुझे अगर काउंटिंग इधर से करनी होगी वन, इसे बोलना होगा टू, इसे बोलना होगा थ्री, तो भी अनकाउंटेड कार्बन रह गया ये एक। इसको भी मुझे प्रीफिक्स लिखना होगा, और ये तो प्रीफिक्स है ही पहले ही। कार्बन नंबर टू पर अब दो प्रीफिक्स लगे हैं, एक मिथॉक्सी है, ये प्रीफिक्स का नाम है मिथॉक्सी, और एक कार्बन नंबर टू पर प्रीफिक्स लगा है मिथाइल, और लंबी से लंबी चेन बनी तीन कार्बन की, जिसे मैंने नाम दिया प्रोपेन। तो पेरेंट कार्बन चेन तो बन गई प्रोपेन की। इस प्रोपेन पर प्रीफिक्स यानी दो प्रीफिक्स, प्रीफिक्स मतलब जो पहले लिखे जाते हैं वो लिखने हैं, two methoxy and two methyl. यहां पर ऊपर लिख रहा हूं मैं, जगह नहीं बची, टू मिथाइल। तो इसका नाम हो जाएगा compound two methoxy two methyl propane.
कॉमन नेमिंग नहीं है, ये IUPAC NAMING है। और जब मैं इसकी कॉमन नेमिंग करने पर आऊंगा तो एक तरफ तो ग्रुप लगा हुआ है, फिर मुझे देखना होता है कॉमन नेमिंग करने के लिए कि ग्रुप ये कौन-कौन से लगे हैं। ग्रुप लगा हुआ है एक ये वाला ग्रुप, ये ग्रुप है tertiary butyl, one two three four, चार कार्बन है, चार कार्बन में टर्शरी कार्बन से oxygen लगा हुआ है, तो कॉमन नेमिंग में इसको बोलते हैं हम टर्शरी ब्यूटाइल। और ये है मिथाइल, नाम होगा इसका tertiary butyl methyl ether. Tertiary butyl का बी क्योंकि पहले आ रहा है तो इसलिए पहले लिखा गया है, ज्यादा कार्बन की वजह से नहीं। टर्शरी ब्यूटाइल मिथाइल ether इसका कॉमन नेम हो जाएगा। तो ये नाम लिखने के तरीके हैं, इंपॉर्टेंट है नेमिंग, ये ध्यान से करनी होगी आपको। कॉमन नेमिंग भी आ जाती है। एक ये कंपाउंड है, ये कंपाउंड की अगर IUPAC NAMING तो बेंजीन को तो बेंजीन कहते हैं IUPAC NAMING में। ये मिथॉक्सी ग्रुप हो गया, मेथ oxy ज्यादा कार्बन बेंजीन के हैं तो methoxy benzene is IUPAC naming, या वन मिथॉक्सी बेंजीन बोल दो। कॉमन नेमिंग इसकी एनिसोल है, एनिसोल आपको याद रखना पड़ेगा कि इसको हम इसको एनिसोल बोल रहे होते हैं। Anisole, benzene OCH3, methoxy benzene IUPAC name. ये अगर इथाइल ग्रुप है oxygen तो ethoxy benzene is IUPAC naming. और कॉमन नेमिंग इसकी आपको याद रखनी पड़ेगी, फिनेट्रॉल इसे बोलते हैं। कॉमन नेमिंग याद रखनी पड़ेगी आपको, फिनेटॉल कहा जाता है। IUPAC NAMING इसकी हो जाएगी इथॉक्सी बेंजीन। ये तो सिंपल कंपाउंड अभी हम कर ही चुके हैं, इसमें ये आ जाएगा, नहीं इसमें अच्छा दो oxygen है, ये OCH3 एक ग्रुप है, OCH3 एक ही ग्रुप है। अब ये बीच में पेरेंट कार्बन चेन है, carbon number one and carbon number two, ethane है ये, तो one comma two dimethoxy ethane नाम होगा इसका IUPAC name, one comma two dimethoxy, दो मिथॉक्सी ग्रुप लगे हुए हैं, कहां पर, एक वन पर एक टू पर, one comma two dimethoxy ethane is IUPAC name of this compound. जो कॉमन नेमिंग है इसकी, इसको ग्लाइम भी बोला जाता है कॉमन नेमिंग में, ग्लाइम कह देते हैं इसको। एक कंपाउंड होता है जो ग्लाइकॉल होता है, यहाँ अगर OH लिख दें और यहाँ पर हम OH लिख दें तो इसे इथाइलिन ग्लाइकॉल बोल देते हैं। लेकिन अगर इन दो H की जगह दो सी एच थ्री आ गए तब ये कंपाउंड है सामने, तो ये बोला जाएगा डाईमिथाइल ग्लाइकॉल। कॉमन नेमिंग एक और है इसकी, डाईमिथाइल ग्लाइकॉल या ग्लाइम। याद रख लो तो ठीक है, नहीं याद रखो तो कोई जरूरी नहीं है, लेकिन IUPAC पता होनी चाहिए। One comma two di methoxy ethane will be IUPAC naming. कुछ दो चार प्रॉब्लम दे रहा हूं करने के लिए ताकि आपको इसकी प्रैक्टिस हो जाए। आप खुद से करना, मैं, मैं एक एक मिनट का टाइम दूंगा करने के लिए। देखो प्रॉब्लम नंबर वन, ये एक प्रॉब्लम मैंने लिखी है, इसे सॉल्व करो आप और आंसर मुझे बताओ। सबसे पहला पॉइंट इसमें नेमिंग करने में, डबल बॉन्ड एंड ether में हम प्रेफर करते हैं डबल बॉन्ड को। अगर फंक्शनल ग्रुप होता तब की बात मैं नहीं कर रहा हूं, सबसे पहली प्रायोरिटी फंक्शनल ग्रुप को दी जाती है। कौन सा फंक्शनल ग्रुप? अल्कोहल होता या एल्डिहाइड होता या कार्बोक्सिलिक एसिड होता, आरसीओएच ग्रुप, तो काउंटिंग करने में हम इसको प्रायोरिटी देते, पहली प्रायोरिटी। उसके बाद हम डबल या ट्रिपल बॉन्ड को प्रायोरिटी देते हैं। उसके बाद हम प्रायोरिटी देते हैं प्रीफिक्स को। प्रीफिक्स कौन-कौन से हैं? जैसे आरओ ग्रुप, जैसे हेलोजन ग्रुप, जैसे नाइट्रो ग्रुप, जैसे मिथाइल ग्रुप। ये बाद में आता है सबसे। तो डबल बॉन्ड भी है, ये प्रीफिक्सेस भी हैं, तो मुझे डबल बॉन्ड की तरफ से गिनती करनी है। हाँ, अगर इधर OH आ जाता फिर चेंज हो जाता भाई। मान लो ये OH होता तो ये तो फंक्शनल ग्रुप आ गया, ये तो पहली प्रायोरिटी वाला है, ये ऑर्डर याद रखो बस। फिर मैं बोलता वन टू थ्री एंड फोर। लेकिन अल्कोहल की तो नेमिंग हम कर चुके हैं, ये हम ether की कर रहे हैं, तो इसका नाम होना चाहिए two comma four di methoxy but one ene. इस ईन की यानी डबल बॉन्ड की पोजीशन हमने बता दी कि ये वन है।
Two comma four dimethoxy but one ene, ये IUPAC NAMING होगा इसका। सेकंड प्रॉब्लम दे रहा हूं, ये भी पहले खुद ट्राई करके फिर उसके बाद आंसर देखना, पॉज करके चेक कर लेना। ये क्वेश्चन नंबर टू मैंने दिया है करने के लिए, इसको जल्दी से सॉल्व करके बताओ। सबसे पहले सॉल्व करने के लिए हमें काउंटिंग सही करनी है। सही काउंटिंग कर दी तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसको सॉल्व करो और आंसर लिखो, फिर उसके बाद चेक करो। देखो जब हम इसमें नंबरिंग करेंगे तो डबल बॉन्ड तो दोनों तरफ से सेम पोजीशन पर आ रहा है, डबल बॉन्ड डिसाइड नहीं कर रहा है। मैं काउंटिंग अगर इधर से करता हूँ वन टू थ्री, तो थ्री पर डबल बॉन्ड शुरुआत हो गई। इधर से काउंटिंग करता हूँ वन टू थ्री, तो इधर से भी थ्री पर, दोनों तरफ से सेम पर है। लेकिन इधर से O C H three two पर आ रहा है, तो अब मैं काउंटिंग नेसेसरीली इस साइड से करूंगा, one two three four five six. ज्यादा से ज्यादा चीजें फॉलो हो जाएं ताकि ये थ्री पर भी आ गया, टू पर भी आ गया, ओ सी एच थ्री। इधर से मैं काउंटिंग करता ये दूर हो जाता। बाकी नाम लिखना अब इसका आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है। नाम हो जाएगा इसका two methoxy hex three ene. Two methoxy prefix है, हेक्स क्या है, वर्ड रूट है। वर्ड रूट मतलब पेरेंट कार्बन चेन में जिसमें ज्यादा से ज्यादा कार्बन गिने गए हों उसमें कार्बन की संख्या को इंडिकेट करने के लिए एक शब्द होता है, वर्ड रूट बोला जाता है। Meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, ये सब। ईन क्या है, डबल बॉन्ड, उसकी पोजीशन बताना जरूरी है। वन स्किप कर सकते हैं बस। एक ये प्रॉब्लम नंबर टू समझा दी मैंने। नंबर थ्री पर आते हैं प्रॉब्लम पर। ये मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री लिख दिया। बड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम है, बहुत लॉजिकल, इसमें रूल्स लगते हैं। पहली बात तो इसे समझना, कुछ लोगों को जिनको बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन में कमांड नहीं है पहले उसे सीखें कि ये लिखा कैसे है, क्या चीज लिख दी मैंने। तो बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन पहले आप इसे सीखोगे, मैं इसे आपको बता रहा हूं कि इस मॉलिक्यूल का मीनिंग क्या है। देखो ये मैंने इसको ट्रांसलेट कर लिया, इसका मतलब ये हो गया, ये पता ही होगा आप लोगों को ज्यादातर को। अब काउंटिंग का क्वेश्चन है कि काउंटिंग हम किस साइड से करें, दो साइड से करके देखते हैं। काउंटिंग मैंने इधर से की, वन टू थ्री, ये टू है यहां, फिर फोर आ गया, फाइव सिक्स, छह कार्बन की चेन बना दी।
किसी और के दिमाग में आया कि काउंटिंग हम तो इधर से करेंगे, चलो कर दो, वन टू, oxygen बीच में लाके मत कर देना, ऐसे मत कर देना, one two three four five, oxygen वाला गिन लिया इधर, कार्बन की गिनती करनी है, one two three four five and six, छह कार्बन की गिनती मैंने दूसरी साइड से कर दी। रूल हमारा ये है कि जो प्रीफिक्सेस होते हैं उन्हें मिनिमम पोजीशन पर लाना होता है। लेकर क्या आओ, जब मैंने रेड वाली पॉइंट से काउंटिंग की तो टू पर आ रहा है एंड फाइव पर आ रहा है, मैं लिख देता हूं यहाँ टू एंड फाइव। जब मैंने ब्लू वाली साइड से काउंटिंग की तो ये टू पर एंड फाइव पर आ रहा है, तो भी सेम पोजीशन है। साइड ग्रुप की पोजीशन सेम होने के बाद भी नाम अलग-अलग लिखा जाएगा। यहां टू पर इथॉक्सी आएगा, अगर मैं काउंटिंग इस साइड से कर रहा हूं वन टू, तो टू पर मिथॉक्सी आ गया, और अगर काउंटिंग मैं इस साइड से कर रहा हूं तो टू पर इथॉक्सी आएगा, तो ये तो गड़बड़ हो गई। एक नए रूल की जरूरत पड़ती है ऐसे केस में जब दोनों तरफ से पोजीशन सारे ग्रुप्स की सेम आ रही हो, तब हम alphabetical order follow करते हैं। पूरी बात सुननी है। ऐसे केस में कंडीशनल है, ऐसे नहीं कि बस हम alphabetical order follow करते हैं। ऐसे केस में जब दोनों तरफ से ये नंबर सेम आ रहे हों फिर भी डिफरेंट नेमिंग आ रही हो, तब हमें alphabetical order पे ध्यान देना है। यानी, और alphabetical order कैसे फॉलो करोगे? मिनिमम से मिनिमम पोजीशन पर कम से कम वाला अल्फाबेट आप रखो। अगर मैं इधर से चलता हूं नीली वाली साइड से तो टू पर आ रहा है मिथॉक्सी एम, और अगर मैं रेड वाली साइड से चलता हूं वन टू, तो टू पर आ रहा है इथॉक्सी ई। तो मिनिमम यानी टू नंबर पर ई आना, ये रूल फॉलो हो रहा है। कम से कम पोजीशन पर हमें छोटे से छोटा अल्फाबेट लाना होता है, हमेशा नहीं, जब तब दोनों तरफ से नंबरिंग करने पर सेम सेट बन रहा हो। इधर से टू फाइव का बना, इस साइड से, इस साइड से भी टू फाइव का बना, दोनों तरफ से टू फाइव टू फाइव के सेट बन गए। अगर इसे कहते हैं, अगर लोवेस्ट सेट रूल के अकॉर्डिंग हम नंबरिंग नहीं कर पा रहे हैं, समझाने के लिए एक क्वेश्चन लिख रहा हूं और ऊपर साथ के साथ आंसर तो मैं बता ही दूंगा। यहां पर मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं समझाने के लिए, बड़ा सिंपल वे में आपको बात समझ आ जाएगी। ये जो मैंने क्वेश्चन लिखा है, यहाँ हम alphabetical order फॉलो नहीं करेंगे, कंफ्यूजन इसी में लगता है, सारी गलती यही होती है। क्यों नहीं फॉलो करेंगे? क्योंकि यहाँ तो सेट ही कॉमन नहीं बन रहा है, दोनों तरफ से सेम सेट नहीं बन रहा है। इस साइड से मैंने गिनती की वन टू थ्री फोर, ये वन पर आया मिथॉक्सी, इथॉक्सी ग्रुप आ गया थ्री पर। इस साइड से मैं दूसरी साइड से काउंटिंग करता हूं, अगर इसको बोल दिया वन टू थ्री फोर, तो ये टू पर आया, ये फोर पर आया, तो यहाँ तो हमें जरूरत ही नहीं है, यहाँ तो मिनिमम पोजीशन वाला रूल फॉलो हो रहा है, तो मुझे अल्फाबेट नहीं देखने हैं। यही वाली काउंटिंग सही है जो पहले की है रेड वाले से, ये वाली काउंटिंग गलत है क्योंकि इसमें दूर आ रहे हैं alkoxy groups parent carbon chain पर। ये अल्फाबेट वाला रूल तब फॉलो करना है जब दोनों तरफ से गिनती सेम आ रही हो और सेम पोजीशन पर ग्रुप आ रहे हो। That means lowest set के अकॉर्डिंग हम डिसाइड नहीं कर पा रहे हो। तो अब आ जाते हैं इसका नाम लिखने पर। नाम, पहले बात तो काउंटिंग कौन सी करेक्ट है, काउंटिंग ये वाली करेक्ट है, ये one two three four five and six, जिसमें हमने टू पर इथॉक्सी ग्रुप को लिखा है, ये रेड वाली काउंटिंग करेक्ट है। ये ब्लू वाली जिसमें वन टू, इसमें मिथॉक्सी, क्योंकि मिथॉक्सी का एम जो होता है वो बाद में आता है, तो ये वाली काउंटिंग नहीं करनी है। नाम लिखते हुए मुझे क्या लिखना पड़ेगा? नाम लिखते हुए मुझे लिखना होगा two ethoxy five methoxy. Methoxy group मुझे क्या लिखना होगा? फाइव पोजीशन पर टू इथॉक्सी फाइव मिथॉक्सी और पेरेंट कार्बन चेन का नाम लिख दो। बाकी जो है क्या है पेरेंट कार्बन चेन? छह कार्बन की चेन है, हेक्स, और साथ में एन। क्या इंडिकेट करता है एन? प्राइमरी सफिक्स। ये इस कंपाउंड का सही नाम होगा। बड़ा लॉजिकल नेम है और बड़ा सिंपल सा रूल है। कंपटीशन में ये छोटे-छोटे चेंजेस वेरिएशन पर दे देते हैं, तो आप इसको बड़ी अच्छी तरह से करोगे। तो अभी IUPAC NAMING तक के पोर्शन में मैं आपको इतना ही करा रहा हूं। प्रैक्टिस के लिए असाइनमेंट मैं दूँगा आपको, असाइनमेंट करना, रूल्स इतने पढ़ करके समझने के बाद असाइनमेंट करने हैं। अगली क्लास में हम करेंगे preparation of ethers, important portion रहेगा। तो आज के लिए thank you very much, good luck and बड़ी अच्छी तरह से दिवाली मनाओ आप लोग। Thanks, thank you very much.